दोस्तों जय हिंद। इस चेंज ओवर में एक इस डीजी से connection लाएंगे और दूसरा एक और ये जो छोटा वाला डीजी है इसका भी एक केबल लेके आएंगे, यानी कि दोनों generetor से एक एक केबल लेके आएंगे और इस चेंज ओवर में connection करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि दो चेंज ओवर है, तो ऐसा नहीं है कि इस चेंज ओवर में हम दोनों डीजी का अलग-अलग connection करेंगे, ठीक है ना। इसका मेन कारण जो है, हमें दो जो चेंज ओवर लगाया है यहाँ पर, तो यहाँ पर दो generetor और एक main supply जो सरकारी सप्लाई आता है, यानी कि तीन सप्लाई हो गया हमारा, और तीनों सप्लाई का इस दो चेंज ओवर से हमें आ, connection करना है, ठीक है। और ऐसा भी connection हमें नहीं करना है कि कोई भी चेंज ओवर नीचे है या फिर कोई ऊपर है तो इसमें short circuit हो जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बिल्कुल एकदम सही ढंग से करना है ताकि कोई भी चेंज ओवर अप डाउन हो तो उस उसमें कोई short circuit होने की संभावना ना रहे। तो video के लास्ट तक बने रहिएगा और video पसंद आए तो video को आ, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। ये जो चेंज ओवर है ये three phase plus neutral का ये connection देने वाला ये चेंज ओवर है, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें आप चाहें तो एक फेज और एक न्यूट्रल का भी सप्लाई ले सकते हैं बड़ी आसानी से। तो यहाँ पर सबसे पहले जहाँ से हम केबल घुसाएंगे इस चेंज ओवर में, उस गैप को पहले हम क्लियर कर लेंगे। और ऐसे जगहों पर अब बहुत अच्छा होगा कि ग्लैंड यूज कीजिए। ग्लैंड यूज करने से क्या होता है कि कभी तार वगैरह कटने का डर नहीं होता है। तो सबसे पहले हम एक चेंज ओवर का connection करेंगे, फिर दूसरे को भी आपको अच्छी तरह से समझा देंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं रेड, येलो, ब्लू और जो ये न्यूट्रल में जो खोला जा रहा है अभी, इसमें आपको जोड़ना है जो यहाँ से हमें आउट सप्लाई करना है। याद रहे कि जो यहाँ से जो स्ट्रिप लगा हुआ है आर वाई बी और प्लस न्यूट्रल का, उसमें हमें क्या करना है, उसमें हमें उस टाइप का सप्लाई देना है जो हमें यहाँ से आउट करना है, यानी कि इस चेंज ओवर से हम उस चेंज ओवर में सप्लाई को लेके जाएंगे, ठीक है। तो उसमें आर वाई बी में हम सबसे पहले connection करके यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। अब ये हमारा जो चेंज ओवर है, चेंज ओवर का connection कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि आर वाई बी और यहाँ न्यूट्रल, न्यूट्रल के जगह पर आप ये ग्रीन वाला तार देख रहे हैं, तो इसमें न्यूट्रल का तार ब्लैक वायर नहीं है क्योंकि फोर कोर का वायर था और यहाँ पर टेम्प्रोरी हमें यूज करना था, तो हमने इस केबल का ही यूज कर लिया। बट ये जो सिंबल है ये ग्रीन का है, यानी कि अर्थिंग का है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पर जो इन का जो हमें सप्लाई देना है, देखिए कहाँ पर, ये जो स्ट्रिप के जस्ट बगल में, यानी कि इस चेंज ओवर जिस प्लग में अटैच करेगा हमें उसी से काम करना होता है, ठीक है। आपको इसमें चेंज ओवर नीचे डाउन करके आपको दिखाएंगे कि कैसे एक दूसरे से चिपक जाता है ये, ठीक है।
तो चलिए फिर हम लोग यहाँ पर एक generetor का पहले connection करते हैं और connection करके देखेंगे भी कि हमें कौन-कौन पॉइंट पे ज्वाइंट करना होता है। ठीक है, तो ये जो बड़ा वाला generetor था और बड़े वाला generetor का क्या है वैसे ही connection करना है जैसे आपने ऊपर किया है। बस बस आपको करना क्या है कि जो स्ट्रिप है, स्ट्रिप के जस्ट बगल में, यानी कि जहाँ पर वो चिपकेगा वहीं पर हमें इन करना है। कैसे करना है देखिए आप, पहले सबसे पहले हम connection कर लेते हैं, फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं कि कैसे ये एक दूसरे से शॉर्ट होता है, यानी कि चिपकता है और लाइन जो है आगे की ओर आउट हो जाता है। तो यहाँ पर सेम करना है, यानी कि ऊपर न्यूट्रल डाला है तो यह सेम न्यूट्रल भी डालना है। फिर यहाँ पर देखिए ये इन है, ये आउट है, ये इन है, ये आउट है। ठीक है, इसी तरह से आपको सारा connection करना है। तो यहाँ पर हमारा न्यूट्रल हो गया और सेम यहाँ पर देखिए अब नीचे, अब देखिए एक बार जब हमने नीचे किया है हल्का सा, तो उसके सामने में आप देखिए कि कैसे चिपक रहा है, यानी कि ये जो ब्लैक है ब्लैक के बगल में चिपक रहा है, उसके बाद ये ब्लू है, ब्लू के बगल वाले में स्ट्रिप जा रहा है। यानी कि इन वैसे जगह पर डालना है जो वहाँ पर सेपरेट हो, यानी कि ऊपर नीचे कहीं भी इधर उधर कहीं भी उसका करंट बाईपास ना होता हो, वो मतलब वहाँ तक वो सप्लाई आएगा और वहीं पर रुक जाएगा जब तक कि हम चेंज ओवर को नहीं घुमाएंगे। ठीक है, तो हमारा जो पहला जो generetor है उसका connection हो चुका है और इसका ये जो कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, तो बहुत सारे चेंज ओवर में जब हम नया इंस्टॉलेशन करते हैं तो इसके जो स्क्रू होते हैं, स्क्रू बहुत सारे ढीले होते हैं, यानी कि जो नट बोल्ट वगैरह होते हैं, ये छोटे छोटे जो यहाँ पर स्क्रू दिख रहा है आपको, ये लूज अगर होगा तो जब हम क्या करेंगे, जब हम चेंज ओवर करेंगे तो उस समय स्पार्किंग करेगा वो। ठीक है, स्पार्किंग करके जो हमारा चेंज ओवर में है उसमें कार्बन आ जाता है, जल जाता है, ख़राब हो सकता है। यानी कि एट ए टाइम यदि हम चेंज ओवर करें तो उसमें कार्बन वगैरह या फिर इसके जो चेंज ओवर स्ट्रिप होता है वो जल जाता है। ठीक है, तो इन सारा चीज़ को आपको चेक कर लेना है इसी तरह से, क्योंकि नए इंस्टॉलेशन में ये थोड़ा प्रॉपर ढंग से आपको चेक करना होता है। देखिए अब यहाँ पर क्या है कि जो दूसरे वाला चेंज ओवर है, है ना, इसमें एक नीचे से हमारा डीजी का सप्लाई आ रहा है, ऊपर से मेन सप्लाई आ रहा है। तो इस वाले चेंज ओवर के जो आउट कमर है, यानी कि जहाँ से आउट लाइन आउट हो रहा है, उस लाइन आउट को क्या करना है कि इसके जो है दूसरे वाले जो चेंज ओवर है, यानी जिसमें हमने बड़े वाले डीजी का connection किया था, उसके इन कमर में हमको कनेक्ट करना है। इसको हम बहुत आसान ढंग से आपको ड्राइंग के थ्रू समझाएंगे अभी, लेकिन फ़िलहाल आप समझिए कि ये जो है इसके इन कमर है, ये जो जिसमें स्ट्रिप लगा रहता है वो क्या है, आउट कमर है, और जो इसके बगल में जिसका स्क्रू खोला जा रहा है, ठीक है ना, ये इन कमर होता है। यानी कि जब तक हम चेंज ओवर को घुमा के इससे अटैच नहीं करेंगे, जब तक ये क्या होगा, जब तक ये चेंज ओवर नहीं करेगा, यानी कि लाइन को सप्लाई नहीं देगा। तो यहाँ पर आप देख सक रहे हैं कि जो हमारा इनकमर है, इनकमर के यानी कि दूसरा वाला जो चेंज ओवर था उसका आउट कमर इस वाले चेंज ओवर में इन कमर का काम कर रहा है। इसमें जो ये चेंज ओवर है, और क्या करेंगे कि उसके जो आउट कमर था उस आउट कमर का वायर उठा के यहाँ पर एमसीबी से हम सप्लाई आउट करेंगे। एमसीबी सप्लाई आउट करने से क्या है कि अगर हमारा जो मशीन है या फिर कहीं भी हम जो आउट कर रहे हैं लाइन और उसमें कहीं शॉर्ट सर्किट होता है तो ये एमसीबी ट्रिप हो जाएगा। और इसी से हम लोग लूपिंग भी करके दो छोटे वाला जो एमसीबी है इसमें भी यहाँ पर कनेक्ट कर दिए, ताकि क्या होगा कि सब अपना अपना जो एमसीबी है वो सारा अपना प्रॉपर ढंग से काम करता रहेगा। इसका एक और आप कर सकते हैं कि जो हमारा इनकमिंग लाइन आ रहा है, यानी कि फर्स्ट डीजी, सेकंड डीजी और एक जो मेन सप्लाई जो सरकारी सप्लाई है उसके इनकमिंग में भी हम एमसीबी लगा सकते हैं, ताकि ज़्यादा ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट कहीं हो जाए तब भी हमारा ये ट्रिप हो जाएगा। तो देखिए ये जो सप्लाई है ये इस वाले चेंज ओवर का आउट सप्लाई है, ठीक है ना। यानी कि जो पहले से जो है जिसमें मेन सप्लाई और एक डीजी छोटे वाले डीजी का कनेक्शन है उसका ये आउट सप्लाई है। और ये आउट जो सप्लाई है जो दूसरे वाला जो चेंज ओवर है, है ना, दूसरे वाला जो चेंज ओवर है उसके इन कमर में जा रहा है। देखिए आप यहाँ से ये दूसरे वाला जो चेंज ओवर है इसके देखिए इन कमर में है ना, यानी कि स्ट्रिप के जस्ट बगल में जो कनेक्टेड है उसी को इन कमर बोला जाता है, इनकमिंग सप्लाई बोल सकते हैं इसको। तो यहाँ से इनकमिंग आ रहा है और यहाँ से आउट, यानी तो यहाँ से ये एमसीबी में आउट हो जा रहा है। समझ पा रहे हैं आप? देखिए इस चेंज ओवर का कनेक्शन समझने के लिए बहुत आसान है। जैसे ये वाला चेंज ओवर को हम मान लेते हैं कि ये एक नंबर है और ये वाला दो नंबर है, ठीक है। एक नंबर चेंज ओवर में क्या करना है कि जो ये फर्स्ट जनरेटर है उसका कनेक्शन हम इसमें करेंगे, ठीक है। आर वाई बी और न्यूट्रल का हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। तो कनेक्ट कहाँ पर करना है आपको, इन कमर पॉइंट पे। इन कमर पॉइंट मीन्स देखिए जैसे इस वाले दूसरे जो डीजी है, दूसरे डीजी का कनेक्शन यहाँ पर है, आर वाई बी और यहाँ पर ये न्यूट्रल। ये कहाँ पर है, जिसमें स्ट्रिप नहीं लगा हुआ है, यानी यानी कि देखिए यहाँ पर ये आर वाई बी और यहाँ पर ब्लैक है, न्यूट्रल है। तो ये वाले स्ट्रिप पॉइंट पर नहीं लगाना है आपको। ये जो पॉइंट दिखा रहा है आपको ये आउट कमर होता है, और जो यहाँ पर लगा रहता है, है ना, ये जो यहाँ पर लगा हुआ है इस वाले पॉइंट में, इस वाले पॉइंट में आप आराम से लगा सकते हैं। मतलब कहीं भी वहाँ आके जो सप्लाई है, सप्लाई आके रुका रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो सेम यहाँ पर भी एक नंबर में भी इसी टाइप से इस वाले इस वाले पोजीशन के हिसाब से यहाँ पर आपको कनेक्शन कर देना है। क्लियर है?
दूसरा काम क्या करना है आपको कि हमारा जो मेन सप्लाई है, यानी कि यहाँ पर देखिए, पहले थोड़ा सा और समझ लीजिए कि एक फर्स्ट डीजी और सेकेंड डीजी है ना, दोनों का यहाँ पर हमारा क्या हो गया, कनेक्ट हो गया। अब जो हमारा मेन सप्लाई बचा, मेन सप्लाई को क्या करना है कि ऊपर से, ठीक है ना, नीचे से तो हो गया ये क्लियर, ऊपर से क्या करेंगे कि सेम इनकमर पॉइंट पर ही, जैसे देखिए यहाँ पर एक इनकमर है, यहाँ पर इनकमर है, यहाँ पर इनकमर है, इस वाले पॉइंट में मेन सप्लाई का थ्री फेज प्लस न्यूट्रल को यहाँ पर हम कस देंगे, ठीक है, सेम इसी पोजीशन में, है ना, सेम इसी पोजीशन में, जैसे यहाँ पर इनकमर है वैसे ही पोजीशन में इसमें कस देंगे। कहीं भी कोई शॉर्ट सर्किट का टेंशन नहीं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। अब यहाँ पर जो हमारा कनेक्शन हो गया, अब हम क्या करेंगे कि इस वाले यानी कि एक नंबर जो हमारा चेंज ओवर है इसका आउट निकालेंगे वायर, और आउट निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इस वाले चेंज ओवर में लेके आएंगे। कौन सा चेंज ओवर में, एक नंबर से उठा के यहाँ पर दो नंबर में, ठीक है ना। अब इससे हमारा कोई आउट लाइन नहीं होगा, लाइन जो है आउट नहीं होगा, बस इस वाले चेंज ओवर से इस चेंज ओवर में आएगा और इस चेंज ओवर से ही हमारा करंट आउट होगा, ठीक है, इसी से आउट होगा, क्लियर होगा, यहीं से हमारा लाइन सप्लाई आगे की ओर जाएगा। तो हमें क्या करना है अब कि यहाँ तक तो हमारा आ गया, दो नंबर चेंज ओवर में हमारा सप्लाई आ गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो आर वाई बी का जो स्ट्रिप दिख रहा है आपको, ये जो स्ट्रिप दिख रहा है आर वाई बी, है ना, हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर निकालेंगे, है ना, एक वायर को निकालेंगे और सीधा लेके चले जाएंगे एम सी बी बॉक्स में, ठीक है ना, एम सी बी बॉक्स में लेके चले जाएंगे और एम सी बी बॉक्स में ले जाके इसको कनेक्ट कर देंगे और वहाँ से हम आउट का सप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर बात ये आता है कि यदि हम हमारा जो चेंज ओवर है, चेंज ओवर यदि कोई एक पोजीशन में कोई नीचे है, ठीक है ना, जैसे ये अभी यहाँ पर नीचे है, एक नंबर नीचे में है और ये ऊपर में है, तो ऐसा नहीं कि कभी ऐसा ये, ये भी ऊपर हो जाए तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, है ना, यदि ये भी चेंज ओवर ऊपर की ओर घूम जाए तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा इसे समझ लीजिए कि क्यों नहीं होगा। ये कभी भी ये शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। वो इसलिए नहीं होगा कि जब भी हम कोई चेंज ओवर को मतलब ये नीचे पोजीशन में अगर लाते हैं इसको, ठीक है, नीचे वाला पोजीशन में लाते हैं तो ये किससे कनेक्ट हो जाएगा, एक नंबर डीजी के साथ में ये कनेक्ट हो जाएगा। और ये सप्लाई कहाँ आउट करेगा, इस वाले चेंज ओवर में, ठीक है, चेंज ओवर में आउट हो गया। अभी जिस पोजीशन में है यानी कि ये ऊपर की ओर है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से यूँ सप्लाई आउट कर देगा। इसी टाइप से चेंज ओवर में करंट पास होता है, इस टाइप से ये सप्लाई आउट कर देगा और हमारा जो है आउटपुट मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए दूसरा पोजीशन देख लीजिए, इसमें दूसरा पोजीशन में क्या हो जाएगा। तो दूसरा पोजीशन में यदि हम इस चेंज ओवर को, यानी एक नंबर चेंज ओवर को ऊपर की ओर अगर कर देते हैं, है ना, ऊपर की ओर अगर घुमाते हैं, तब क्या होगा, तब हमारा ये मेन सप्लाई से कनेक्ट हो जाएगा, है ना, मेन सप्लाई से कनेक्ट हो जाएगा और इस वाले चेंज ओवर में सप्लाई आना चालू हो जाएगा। लेकिन यदि यदि ये जो चेंज ओवर है, चेंज ओवर का टर्मिनल नीचे की ओर दबा हो, यानी कि इस वाला पोजीशन पर आके लगा हो, तब हमारा उस समय क्या होगा, उस समय हमारा यहाँ से कोई सप्लाई आउट नहीं होगा। उस समय हमें चेंज ओवर को ऊपर की ओर घुमाना हो घुमाना होगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये बात है कि यदि उस समय हमारा ये जो डीजी चल रहा हो दो नंबर का, तब ऐसा नहीं है कि शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्यों नहीं शॉर्ट सर्किट होगा, देखिए जैसे हमने इसको नीचे कर दिया, इस चेंज इसको हम हैंडल को नीचे करते हैं, तो अब किससे कनेक्ट करेगा, ये कनेक्ट करेगा इस वाले पोजीशन को कनेक्ट कर देगा ये, ठीक है, इस वाले पोजीशन की इधर से तो सप्लाई काट दिया, ठीक है ना, ये जो इधर से मेन सप्लाई भी आ रहा है इस चेंज ओवर से, तो इधर आके ये काट दिया, क्योंकि हमने क्या किया, चेंज ओवर को नीचे की ओर डाउन कर दिया, यानी कि इससे कनेक्ट कर दिया। तो ऐसे पोजीशन में हमारा जो बड़ा वाला डीजी है, बड़ा वाला डीजी से लाइन आउट हो जाएगा, ठीक है ना, यानी कि कहीं से भी कोई शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। यदि कोई चीज़ ये नीचे है या फिर ऊपर है, ये वाला नीचे है या फिर ऊपर है, जिससे हमें सप्लाई लेना है उधर हमें पहले घुमाना होगा, उसके बाद ही हम इसका जो है आउटपुट ले पाएंगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको अच्छी तरह से फिर से समझा सकता हूँ। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।